हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम हाजिर हैं एक और शानदार रीजनिंग क्लास के साथ जो कि cits 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। सभी ट्रेड के स्टूडेंट के लिए, चाहे वो फिटर से हों, टर्नर से हों, मशीनिस्ट से हों, एम एम बी से हों, कोपा से हों, वेल्डर से हों, इलेक्ट्रीशियन से हों, किसी भी ट्रेड से हों दोस्तों, अगर वो जो है cits कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, या कर रहे हैं, सॉरी दोस्तों, करने जा रहे हैं, या फिर उन्होंने फॉर्म भर दिया है एंट्रेंस एग्जाम का। करने वाले तो जो है कर ही रहे हैं, उन्होंने तो एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई कर ही लिया है। तो लेकिन जो लोग नए इस बार 2023-24 सेशन में एडमिशन लेने जा रहे हैं और फॉर्म भर दिया है, तो दोस्तों रीजनिंग की क्लास उन लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि 7 से 8 क्वेश्चन रीजनिंग के आपके एग्जाम में आते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग नए हैं भैया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों उनको जो है डेली बाय डेली जो है प्रिपरेशन कराई जा रही है cits 2023 की, और जो है उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी उनको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि एक यहाँ पर दोस्तों ये डायरेक्शन का क्वेश्चन है। मैं डेली आपको बताता हूँ डायरेक्शन के क्वेश्चन में, ये इधर आपका पूरब की दिशा है, इधर आपका जो है पश्चिम की, इधर आपका उत्तर की और इधर आपका दक्षिण की। तो इन दिशाओं को आप लोग ध्यान में देकर क्वेश्चन को करेंगे। तो पहला क्वेश्चन जो है डायरेक्शन से है कि एक व्यक्ति अपने घर से बस स्टॉप जाने के लिए 2 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है। तो 2 किलोमीटर उत्तर की ओर चलने का मतलब है ये चला ऊपर की तरफ, 2 किलोमीटर उत्तर की ओर चला। उसके बाद वह बस पकड़कर 13 किलोमीटर पूरब की ओर चलता है। तो बस पकड़ा और 13 किलोमीटर किधर चला, पूरब की ओर चल दिए। ये 13 किलोमीटर आपका पूरब की ओर हो गया। उसके बाद क्या कह रहा है, पूरब की ओर चलता है और उसके बाद दाहिनी ओर मुड़कर 20 किलोमीटर तक चलता है। तो दाहिनी ओर मुड़ा और 20 किलोमीटर चल दिया, ये आपका 20 किलोमीटर हो गया। चलिए 20 किलोमीटर हो गया। उसके बाद वह बस से उतर कर टैक्सी में बैठता है और टैक्सी 5 किलोमीटर पश्चिम की ओर चलती है। टैक्सी कितने किलोमीटर पाँच कितने किलोमीटर चलती है, 5 किलोमीटर टैक्सी जो है आपके पश्चिम की ओर चलती है। तो चलिए 5 किलोमीटर हम जो है टैक्सी को पश्चिम की ओर ले चलते हैं। तो ये आपका 5 किलोमीटर टैक्सी चल दी पश्चिम की ओर। उसके बाद दोस्तों 5 किलोमीटर टैक्सी चलती है पश्चिम की ओर। उसके बाद फिर वह 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर चलती है। तो ये देखिए 3 किलोमीटर और दक्षिण की ओर आ गई। फिर 3 किलोमीटर दक्षिण ओर आने के बाद फिर क्या कह रहा है, 8 या दाहिनी ओर मुड़ करके 8 किलोमीटर चलकर व्यक्ति को ऑफिस पहुंचाती है। तो दाहिनी ओर मुड़ करके 8 किलोमीटर चल करके जो है ऑफिस पहुंचाती है दोस्तों। तो चलिए 8 किलोमीटर यहाँ से चल दिए, 8 किलोमीटर हो गया इसका आपका, ठीक है। ये कितना हो गया आपका, 8 किलोमीटर हो गया ये। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर पहुँच गया व्यक्ति, कहाँ पर, ऑफिस में अपने पहुँच गया। ये यहाँ पर इसका क्या है, ऑफिस है, और यहाँ से ये चलना प्रारंभ किया था। तो चलिए अब हम दोस्तों <clears throat> इसका जो है डायमेंशन कर लेते हैं, कितना क्या कैसे है। सबसे पहले 2 किलोमीटर ये उत्तर की ओर चला तो ये कितनी है, 2 किलोमीटर। फिर ये कितना चला, 13 किलोमीटर, सॉरी 13 किलोमीटर चला। कितना चला दोस्तों, एक सेकेंड हम इसको थोड़ा रफ कर दें। कितना चला, 13 किलोमीटर। कितना चलेगा, तेरह किलोमीटर। तेरह किलोमीटर चला। तेरह किलोमीटर चलने के बाद फिर वो बीस किलोमीटर मुड़ करके चलता है। यह दूरी कितनी चली, बीस किलोमीटर। बीस किलोमीटर चलने के बाद पाँच किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है, तो ये दूरी कितनी हो गई आपकी, पाँच किलोमीटर। फिर उसके बाद पाँच किलोमीटर इधर चलने के बाद फिर तीन किलोमीटर नीचे की ओर चलता है, तो ये दूरी हो गई तीन किलोमीटर। फिर उसके बाद आठ किलोमीटर पश्चिम की ओर चलता है, तो आठ किलोमीटर की दूरी ये हो गई आपकी, ये वाली दूरी कितनी हो गई, आठ किलोमीटर। <coughs> तो देखिए दोस्तों अब हम इसको करते हैं सॉल्व। तो देखिए आप कह रहा है कि व्यक्ति के घर से ऑफिस कहाँ स्थित है, तो व्यक्ति का घर ये है और व्यक्ति के ऑफिस ये है। तो देखिए सिंपली दोस्तों ये देखिए इतनी दूरी कितना तय किया था, तेरह किलोमीटर। और फिर उसके बाद ध्यान से देखिए तो ये इतना पाँच किलोमीटर आया था और तीन किलोमीटर नीचे आने के बाद फिर आठ किलोमीटर चला, तो ये दूरी आठ है और ये दूरी पाँच है, तो पाँच आठ पाँच कितना होगा, तेरह। तो इसका कहने का मतलब ये जो तेरह है ये टोटल तेरह है, तो इसका घर और ऑफिस किस क्या है, एक सीध में है। अब बात करें दोस्तों यहाँ से नीचे तक कितना हुआ, तो यहाँ से यहाँ कितना आया, बीस किलोमीटर आया, और फिर कितना गया, तीन किलोमीटर गया, क्योंकि ये देखिए तीन किलोमीटर नीचे है तो मतलब टोटल तेईस किलोमीटर आया। टोटल यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, तेईस किलोमीटर है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, तेईस किलोमीटर है। और आपको ये वाली दूरी निकालनी है, तो ये दूरी कैसे निकालेंगे, ये दूरी किस कैसे निकालेंगे, यहाँ से यहाँ तक दो किलोमीटर टोटल तेईस है, जब दो किलोमीटर को तेईस में घटा देंगे तो ये डिस्टेंस आ जाएगी इक्कीस किलोमीटर। तो उसके घर से ऑफिस के बीच में दूरी कितनी है, इक्कीस किलोमीटर की। और वो स्थित कहाँ पर है, घर उसका यहाँ पर है, ऑफिस यहाँ पर है, तो घर से ऑफिस कहाँ है, दक्षिण की तरफ। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, इक्कीस किलोमीटर दक्षिण की ओर। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, इक्कीस किलोमीटर दक्षिण की ओर। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये भी डायरेक्शन का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है दो जहाज एक ही पोर्ट से चलना प्रारंभ करते हैं। तो चलिए हम मान लेते हैं ये है पोर्ट और यहाँ से दो जहाज चलना प्रारंभ करेंगे, एक को हम ब्लू से बनाएंगे, एक को हम ग्रीन से बनाएंगे। तो कह रहा है जहाज ए को हम लोग जो है ब्लू से बना रहे हैं, पैंतालीस मील पूर्व की ओर चलता है। तो ये देखिए पैंतालीस मील मील किधर चल दिया, पूर्व की ओर चल दिया। पैंतालीस मील किधर चल दिया, पूरब की ओर चल दिया। उसके बाद कह रहा है दोस्तों फिर दाहिनी ओर मुड़कर साठ मील चलता है, तो दाहिनी ओर मुड़ा और साठ मील चल दिया, ठीक है, दाहिनी ओर मुड़ा साठ मील चल दिया। उसके बाद कह रहा है उसी समय जहाज भी एक सौ पच्चीस मील दक्षिण की ओर चलता है, तो ये जो है एक सौ पच्चीस मील दक्षिण की ओर चलता है। तो ये हम बनाएंगे इसको जो है हम लोग ग्रीन से, एक सौ यहीं पर से जो है बी को हम बना रहे हैं, तो बी किसे चलता है, दक्षिण की ओर एक सौ पच्चीस मील, कितना चल दिया, एक सौ पच्चीस मील चल दिया। अब कह रहा है चलता है बाईं ओर मुड़कर पैंतालीस मील चलता है, तो बाईं ओर मुड़कर कितना चलेगा, पैंतालीस मील चलेगा, ये आ गया पैंतालीस मील। बाईं ओर बाईं ओर मुड़कर पैंतालीस मील चलता है। उसके बाद फिर दक्षिण की ओर मुड़ करके पंद्रह मील चलता है, तो दक्षिण की ओर फिर मुड़ा और पंद्रह मील चल दिया। अब कह रहा है कि जहाज बी के संदर्भ में ए कहाँ पर है? तो जहाज ये क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका है भैया, ये वाला पॉइंट है, ये आपका क्या है, क्या है, जहाज ए है, ए बी है, जहाज, जहाज क्या है, ये बी है, और ये क्या है आपका, यहाँ पर जहाज क्या है, जहाज ए है। तो बी के संबंध में ए को बताना है। तो देखिए सबसे पहले हम इसमें जो चला है दूरी को लिख लेते हैं। ए पहले पंद्रह मील किधर चला, पूरब की ओर, ये दूसरी पंद्रह है, सॉरी पंद्रह नहीं पैंतालीस है, कितनी है, पैंतालीस है। ये किधर चला, पैंतालीस मील। उसके बाद फिर दक्षिण, फिर उसके बाद दाहिनी ओर मुड़कर साठ मील चला, तो ये दूरी कितनी है, साठ मील। उसके बाद फिर कह रहा है बी एक सौ पच्चीस मील चला दक्षिण की तरफ, तो ये कितनी है, एक सौ पच्चीस मील है। उसके बाद फिर कितना चला, पैंतालीस मील। फिर उसके बाद नीचे कितना गया, पंद्रह मील। ठीक है, समझ में आया आप लोग को इसमें क्या क्या रहा है। अब देखिए ये टोटल दूरी चला था, ये टोटल दूरी है पैंतालीस और ये, ये भी दूरी है पैंतालीस, तो इसका मतलब है आपका जहाज ए जहाज बी एक दूसरे के सीध में हो, क्योंकि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस कितनी है, पैंतालीस ही है। तो जहाज जो है एक दूसरे क्या होंगे, सीध में होंगे, तो इसलिए आपको जो है अब इसमें दूरी फाइंड करनी है। देखिए जहाज बी यहाँ से यहाँ तक कितना है, एक सौ पच्चीस, और फिर पंद्रह आया कितना, नीचे आ गया पंद्रह, तो टोटल नीचे कितना चला वो दक्षिण की तरफ, पर एक सौ पच्चीस में पंद्रह जोड़ देंगे कितना आएगा आपका, एक सौ चालीस। तो जहाज बी नीचे की तरफ एक सौ चालीस चला, और ये दूरी देखिए जहाज ए की कितनी है, साठ है। और जब ये टोटल दूरी यहाँ से यहाँ तक की देखिए, यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल दूरी है वो एक सौ चालीस है, वो कितनी है, एक सौ चालीस है। अब उसके बाद ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी साठ है, तो इसके जो बीच की दूरी है, ये वाली दूरी जो है यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकालने के लिए क्या करेंगे, एक सौ चालीस में से साठ को घटा देंगे, और जब एक सौ चालीस में से साठ को घटाएंगे तो आपका कितना आएगा, अस्सी मील। कितना आ जाएगा, अस्सी मील। ये दूरी कित-, कितनी है बीच की, बीच की दूरी आपकी होगी अस्सी मील। तो इसलिए आपका जो है ए और बी के बीच में दूरी कितनी है, अस्सी मील की। तो <clears throat> अब देखिए बी के संदर्भ में ए पूछ रहा है, तो बी आपका नीचे है, ए आपका ऊपर है, तो बी के संदर्भ में ए कहाँ पर है, उत्तर की दिशा में है। तो आंसर आपका क्या होगा, अस्सी मील उत्तर। क्या होगा, अस्सी मील उत्तर। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, अस्सी मील उत्तर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है ब्लड रिलेशन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि यहाँ पर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, चलिए हम इसको एक्सप्लेन करते हैं कि एक महिला की ओर इशारा करके संतोष ने बताया। तो चलिए ये महिला मान लीजिए है, ये, ये मान लीजिए महिला है कोई, ठीक है, ये कोई महिला है। अब यहाँ पर ये संतोष हैं, इन्होंने कहा कि, अ, बताया यह मेरी माँ की इकलौती बेटी है। तो मतलब ये जो है इनकी क्या है, इनकी क्या है, इनकी माँ है, इनकी क्या होंगी, ये माँ मान लीजिए है। तो इनकी माँ की जो च-, तस्वीर में क्या है, इकलौती बेटी, तो ये मान लीजिए इनकी क्या है, बेटी है। तो सिंपली देखिए अगर वो तस्वीर में कह रहा है संतोष कि जो तस्वीर में लड़की है उसकी माँ की इकलौती बेटी है, तो जाहिर सी बात है उसकी माँ की इकलौती बेटी मतलब उसकी बहन, क्योंकि उसकी माँ की अगर कोई बेटा या बेटी होता है तो क्या होगा, बेटा होगा तो उसका भाई होगा और बेटी होगी तो उसकी बहन होगी। तो कह रहा है आगे कि चित्र में दिख रही महिला का संतोष से क्या संबंध है, तो भाई का संबंध है। दोस्तों ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। कह रहा है, फिर से एक बार देख लीजिए कि एक महिला की ओर इशारा करते करके संतोष ने बताया यह मेरी माँ की इकलौती बेटी है। तो जो संतोष की माँ की अगर इकलौती बेटी होगी वो संतोष की क्या लगेगी, बहन ही तो लगेगी। तो च-, उसमें आगे कह रहा है कि दिख रही महिला का संतोष से क्या सं-, संबंध है, तो जब वो महिला संतोष की बहन होगी तो संतोष उसका क्या लगेगा, भाई लगेगा। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बी ए का पुत्र है। चलिए देख लीजिए, बी क्या है, ए का पुत्र है, तो ये है हो गया बी और ये क्या हो गया, ये हो गया आपके ए। ए का क्या हो गया, बी पुत्र है, पुत्र मतलब बी क्या हो गया आपका जो है पुरुष हो गया, ठीक है। उसके बाद कह रहा है जिसका विवाह सी से हुआ, तो बी का विवाह किससे हुआ है, बी का विवाह हुआ है आपका सी से। किससे हुआ है, सी से। बी का विवाह किससे हुआ है, सी से। सी क्या होंगी, औरत होंगी, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है बी का विवाह सी से हुआ है। उसके बाद आपका यहाँ पर कह रहा है कि आगे है डी का विवाह ई से हुआ है, तो जो डी है उनका विवाह ई से हुआ है। यदि ई बी का भाई है, ई क्या है, बी का भाई है, तो ई अगर बी का भाई होगा तो एक जनरेशन में होगा, तो इधर क्या हो जाएगा, ई हो गया। ई क्या है, बी का भाई है, मतलब ये भी पुरुष है। तो इसका कहने का मतलब है जो डी है, डी से जिससे विवाह हो क्या होगी, महिला होगी, तो ये कहाँ हो गई, डी हो गई। चलिए ये क्या हो गई, डी, और जो कि क्या है, महिला है, क्योंकि ई से विवाह हुआ है और ई जो है भाई है बी का, समझ रहे हैं ना। अब आपका बन गया। अब इसमें कह क्या रहा है, डी का ए से संबंध, तो डी का ए से संबंध क्या होगा, देखिए इस, देखिए अगर कह रहा है बी ए का पुत्र है, तो बी ए का पुत्र है, तो जो अगर ई जो है बी का भाई है तो ए जो होंगी बी, ई भी तो ए का पुत्र होगा। समझ पा रहे हैं ना कैसे मैं कह रहा हूँ। <clears throat> देखिए अगर कह रहा है बी जो है ए का पुत्र है, अगर कह रहा है बी ए का पुत्र है और जो है ई बी का भाई है, तो अगर बी ए का पुत्र है और ई बी का भाई है तो ई का ई भी तो पुत्र होगा ए का, समझ गए ना। और क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, डी का ए से संबंध, और डी क्या है, ई ई की क्या है, पत्नी है, तो ई की पत्नी का संबंध उसकी यहाँ पर जिसका पुत्र है उससे क्या होगा, बहू का होगा ना, तो इसलिए आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। फिर से एक बार समझ लीजिए, कह रहा है क्वेश्चन में बी ए का पुत्र है, चलिए बी ए यहाँ पर है, ए का पुत्र है, ए का पुत्र यहाँ हो गया। फिर जिसका विवाह सी से हुआ तो इसका विवाह सी से हुआ तो सी औरत हो जाएगी, ये पुरुष हो जाएगा। उसके बाद कह रहा है डी का विवाह ई से हुआ है, तो डी का विवाह ई से हुआ है तो आपको अभी पता नहीं है कौन पुरुष है कौन स्त्री है। फिर आगे कह रहा है ई ए ई बी का भाई है, जब ई बी का भाई होगा तो, तो ई क्या हो गया, पुरुष हो गया, और डी क्या हो गई, महिला। तो उसमें भी कह रहा है जब बी ई का भाई है तो ए आपका क्या होगा, ए भी जो है ई का क्या होगा? पुत्र, ई क्या होगा? ए का पुत्र होगा। उसके बाद पूछ रहा है डी ए का संबंध, तो ई जब ए का पुत्र है तो उसकी पत्नी ए की क्या लगेगी? बहू लगेगी, तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कौन सा शब्दकोश में तीसरे स्थान पर होगा। तो दोस्तों इसको कैसे निकालते हैं? प्रत्येक वर्ड का जो है हम लोग देखते हैं कि जैसे अंग्रेजी में ए ए से लेकर के छब्बीस अक्षर होते हैं, एक से लेकर, तो जो सबसे पहले आएगा, जैसे सबसे पहले ए आएगा पहले स्थान पर, बी आएगा दूसरे स्थान पर, तो इसी हिसाब से इसको सेट करना है। तो देखिए चारों में देखिए यहाँ पर भी पी है, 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 तो पी चारों में है, तो इससे डिसाइड नहीं होगा क्योंकि <clears throat> उसके बाद दूसरा अक्षर देखिए ए, तो यहाँ पहले ए में भी ए है, बी में भी ए है और सी में भी ए है, डी में भी है। तो पी और ए से डिसाइड नहीं होगा क्योंकि <clears throat> जिस क्रम पे पी है उस क्रम पे ए है। आगे देखेंगे जी से हम देखते हैं तो पहले में जी है, दूसरे में एल है, तीसरे में सी में आई है और फिर डी में आई है। तो बताइए जी एल आई आई में पहले कौन आता है? सबसे पहले आता है जी, क्या आता है? जी, ई एफ जी, उसके बाद फिर आई आता है, फिर उसके बाद बाद में एल आता है। तो सबसे पहले क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो तीसरे स्थान पर जी आ रहा है वो सबसे पहले आता है जी, इन तीनों, इनमें से तीनों में से जो तीसरे स्थान पर है। उसके बाद पहला हो गया। अब देखते हैं दूसरा, एल पहले आता है आई, तो सबसे पहले क्या आएगा? आई आएगा, आई आएगा। अब जब आई आएगा तो सी और डी दोनों में तीसरे स्थान पर आई है। तो अब इसमें देखेंगे चौथे स्थान पर जो शब्द है आर है और एन है, तो बताइए पहले आर आता है पहले एन आता है, पहले एन आता है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों, उसके बाद देखते हैं जब डी हो जाएगा उसके बाद देखते हैं सी हो जाएगा ऑप्शन, क्योंकि यहाँ पर देखिए यहाँ पर एल है, यहाँ पर आई है, फिर उसके बाद जो आखिरी में बचता है वो आपका हो जाएगा बी। समझ में आया कैसे किया? देखिए सबसे पहले देखते हैं हम पी, तो पी सब में सेम है तो इससे डिसाइड कर नहीं पाएंगे कौन पहले होगा कौन बाद में होगा। ए देखिए ए सब में है तो ए से भी डिसाइड नहीं हो पाएगा कौन पहले आएगा कौन दूसरे पे आएगा कौन आखिरी में आएगा। उसके बाद देखते हैं तीसरे पे जी, तो जी देखते हैं जी है, एल है, आई है, आई है। तो देखो सबसे पहले दोस्तों इन चारों में जी आता है तो इसलिए सबसे पहला क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। उसके बाद अब ए, ए तो चला गया, बचा बी सी डी। तो देखते हैं इसमें जो है तीसरे स्थान पर जो है <clears throat> एल है, आई है, आई है, तो एल बाद में आता है, फिर आई आई है और आई आई दोनों में है। तब इन दोनों में भी देखेंगे कि दूसरे स्थान पर कौन आएगा। तो आई के बाद देखिए अगला शब्द देखेंगे आर आर, तो आर एन, तो आर बाद में आता है, एन पहले आता है, तो इसलिए आपका डी ऑप्शन दूसरे स्थान पर हो गया। फिर तीसरे स्थान पर तो सी को होना ही है और चौथे स्थान पर बी। और क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा शब्दकोश में तीसरे स्थान पर आएगा? तो तीसरे स्थान पर देखिए कौन सा आ रहा है, तीसरे स्थान पर आपका आ रहा है सी, ऑप्शन नंबर सी, मतलब आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा, ये तीसरे स्थान पर आएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इसमें कह रहा है सार्थक क्रम को दर्शाना, आप इसको बताना है कि आपका सार्थक क्रम क्या होगा, सार्थक क्रम आपको बताना है। तो सबसे पहले दोस्तों क्या होगा, प्रौढ़ता, शैशव, बचपन, अवयस्कता। तो सबसे पहले दोस्तों हो जाएगा चार, अवयस्कता। फिर उसके बाद दोस्तों आपका आ जाएगा उसके बाद आ जाएगा दोस्तों आपका शैशव, क्या आ जाएगा शैशव, क्या आ जाएगा दूसरा, क्या आ जाएगा दूसरा। उसके बाद दोस्तों आपका क्या आ जाएगा तीसरा, चाइल्ड, बचपन, चाइल्डहुड। उसके बाद क्या आ जाएगा प्रौढ़ता, नंबर वन। क्या आएगा पहले, पहला आएगा अवयस्कता, दूसरा आएगा शैशव, तीसरा आएगा आपका चाइल्डहुड और पहला आएगा आपका प्रौढ़ता। तो आपका राइट आंसर क्या होगा चार दो तीन एक। तो चार दो तीन एक आपका राइट आंसर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।